इस वीडियों के मानध्यम से मापको बताने वाला हूँ कि आप किसी भी railway station को जो बोल लगा होता है जहां से हमें यह पता चलता है का। क्वाली ओलते हैं, क्वाली इस वीडियों को लेकि शुरू से लेकर लगा रहा है। और आपको उमीद करूंगा बिल्कुल पसंद आएगी नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राम और आप देख रहे हैं राम टेक्निकल टिक यूटूब चैनल तो फ्रेंट्स वीडियो को आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आपकी वीडियो के नीचे जो रैट कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है यहां प्रेस करके सब्सक्राइब कर लिए जगा उसके बाद आपको एक घंटी दिखेंगी घंटी भी प्रेस कर देनी आपको सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं जाएंगे यह फ्री में होता है तो प्लीज जरूर करिएगा और इससे आपको फाइदा यह होगा कि मैं आने वाले टेम में ऐसे ही कोई जरूरी जानकारी जब भी कोई वीडियो अपलोड करूंगा तो वो वीडियो डारेक्ट आप तक पहुँच जाएगी और आप उस मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाएगे तो प्लीज फ्रेंट्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ सब्सकाइब जरूर करिएगा तो अब हम आते हैं अपने टॉपिक पर तो टॉपिक क्या है फ्रेंट्स यही है कि जैसे अगर आप आप घर पर हो या फिर कहीं भी रेलवे स्टेशन के बाहर हो कहीं भी हो तो आपको अगर रेलवे किसी भी स्टेशन का बोर्ड देखना है ठीक है सपोज अगर आप कहीं पर जा रहे हो और आप अपने घर पर हो तो आप एक पर चेक कर सकते हो अपनी फोन पर कि आप जिस टेंश से जाने वाले हो वो कितना डिले है लेट तो नहीं है है कब पहुचेगी दुस तरह से आप जानकारी अपने फोन पर ही ले सकते हो तो उसके लिए अपको क्या करना है अपना प्लेस्टोर उपन करना है और यहां पर एक एक एप्लिकेशन का हम यूज करेंगे ठीक है तो मैं आपको step by step बता देता हूं सबसे पहले प्लेस्टोर उपन किया उसके बाद यहां पर सर्च किया एंटी एस ठीक है आप एंटी एस सर्च करोगे तो आपको इस तरह का एप्लिकेशन मिल जाएगा 10 million लोगो ने इसको डाउलूड किया तो यह बतलब सही है और 4.3 की रेटिंग है जो कि एक एप के लिए बहुत अच्छी रेटिंग मानी जाती है ठीक है तो इस एप्लिकेशन को मैंने अल्रेटी इंस्टॉल कर लिया है अब मैं open करता हूं और यहां पर आपको बता देता हूं कि आपको करना क्या है ठीक है तो जैसी अपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देख जाएगा अब आपको क्या करना है लाइब स्टेशन यहां पर देखिए लाइब स्टेशन तो अगर जैसी आपको किसी ट्रें का नंबर तो आप क्या करेंगे? spot train यहांपर क्लिक करेंगे और उसके बाद एक टेन नमबर डालके उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं अब आपको अगर किसी station के बारे में जानना है जैसे कि आप किसी भी station पर हो मानलो मेरा जो station है वो बरेली है कौन सी टेन कितना डेले है तो इस station के बारे में अगर मुझे जानकारी लेनी है तो मैं क्या करूँगा? get train पहला यूज तो इसका यह है दूसरा यूज यह है friends कि जैसे अगर आप आप बरेली से बरेली जा रहे हो या पिर कहीं भी जा रहे हो तो आपको उस रूट के बारे में जानना है कि उस रूट पर कौन कौन सी train है तो वह मैं आपको भी बताता हूँ पहले इसको समझ लेते है get train पर ठीक है तो यहां पर देखिए जो वोल्ड होता है वह यहां पर आ गया है ढुल्ट पारे में देखिए जानना है अगयाद लेडिखया प्लाइब सब्सक्राप अपर देखिए जाओ के लाए यहां पर अपको प्लेट फोर्म नम्मर अपर बिल जायेग तो यहां पर आपको ट्रेंब पर चीक है यह मरा है दो खोड़ो मैं यह आंणी तो यह आ जाने वाली है नौचंदी एक्सप्रेस ठीक है तो भी कितना डेले है यहां पर दिखा दिया यानि कि एक घंटे उनचास मिनट पूरा डेलेट है ठीक है पांच बच के शब्वीस मिनट पर यहां पर स्टेशन पर आ जाएगी और प्लेट फॉर्म नंबर अभी शो नहीं हुआ है तो वह क्ल लोग बताईगा और इस पीडियो को जादा से जादा शेयर करिएगा ताकि जादा से ज्यादा लोग इसके बारे में जाने और आराम से अपना अपनी जर्णी को कर सके तो वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आपका दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद जै हिन जै भारत कर दो